Hello दोस्तों, कैसे आप? मैं आपका दोस्त अमोल पाटिल। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, zomato delivery partners के लिए एक बंपर ऑफ़र अभी यहाँ पर दिया गया है। यानी आने वाले 10 दिनों में एक zomato delivery partner लगभग तेरह हजार आठ सौ रुपये कमा सकता है। इसके लिए कुछ कंडीशन भी यहाँ पर दी गई है और ये बंपर ऑफ़र मिंजी के द्वारा अभी यहाँ पर zomato delivery partner को दिया जा रहा है। तो आज हम उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। वैसे दो बड़े बदलाव zomato delivery partner ऐप में किए गए हैं rate card को लेकर। rate card में दो बड़े बदलाव अभी यहाँ पर किए गए हैं और ये दो बड़े बदलाव जो पेट्रोल महंगा हो रहा है, इस महंगाई के कारण यहाँ पर किए गए हैं। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही earning related, job related video आप लोगों के लिए लेकर आते रहता हूँ। और वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। दोस्तों, काफी एरिया में zomato delivery partner अपने rate card को लेकर काफी ज्यादा नाराज है, क्योंकि वहां पर जो एक गिग्स जो दिया गया था उसमें भी कुछ काफी प्रॉब्लम क्रिएट हुए थे। तो कई सारे एरिया में अभी भी प्रॉब्लम चल रहे हैं और कई सारे एरिया में zomato पार्टनर्स एक अच्छा अर्निंग ले भी रहे हैं। तो जो दो बड़े बदलाव यहाँ पर किए गए हैं और जो बंपर ऑफ़र यहाँ पर दिया गया है, इसके बारे में डिटेल में आज हम जानेंगे क्या ये बदलाव zomato delivery partner को एक बड़ा फायदा दिला सकते हैं। जो पेट्रोल की महंगाई काफी स्पीड से बढ़ रही है, क्या इस महंगाई के दौरान हम zomato से एक अच्छा अर्निंग कर सकते हैं, इसी के बारे में हम जानकारी आज इस वीडियो में लेने वाले हैं। तो इसीलिए चलते हैं हम अपने मोबाइल स्क्रीन पर, जहां पर जो दो बड़े बदलाव किए गए हैं उसके बारे में डिटेल में जानकारी मैं आज आपको देने वाला हूँ। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर।
दोस्तों, जो दो बड़े बदलाव rate card में किए गए हैं उसके लिए पहले हम rate card को ओपन कर लेते हैं। इसमें जो पहला बदलाव किया गया है वो किया गया है टोटल डिस्टेंस पे को लेकर। जैसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, टोटल डिस्टेंस पे जो अभी हमें दिया जा रहा है, यानी जो चेंजेस करने के बाद जो अभी हमें यहाँ पर मिल रहा है वो मिल रहा है पर किलोमीटर चार रुपये पैंसठ पैसे अभी यहाँ पर दिए जा रहे हैं। ये जो पेट्रोल के रेट थे ये बढ़ने से पहले जो यहाँ पर डिस्टेंस पे दिया जाता था वो चार रुपये पचपन पैसे दिया जाता था और अभी दिया जा रहा है चार रुपये पैंसठ पैसे, यानी दस पैसे यहाँ पर पर किलोमीटर के लिए बढ़ाए गए हैं। अब आप मुझे कमेंट में ये ज़रूर बताना क्या ये दस पैसे जो बढ़ाए हैं वो पेट्रोल के जो रेट बढ़े हैं वो हिसाब से, यानी जो बदलाव किया गया है वो ठीक है या नहीं है। तो ये कमेंट में प्लीज़ मुझे बताना, क्योंकि मुझे तो लगता है ये दस पैसे जो बढ़ाया गया है वो काफ़ी कम है पेट्रोल के रेट के हिसाब से। तो ये बदलाव मुझे नहीं लगता काफ़ी अच्छा किया गया है करके, क्योंकि पेट्रोल हमें आप सब भी आप जानते हैं पेट्रोल का खर्च जो लगता है वो काफ़ी ज़्यादा लगता है। लेकिन ये बदलाव से मैं भी अभी निराश हूँ। ये बदलाव एक काफ़ी अच्छा बदलाव नहीं कहा जाएगा, क्योंकि अभी पर किलोमीटर सिर्फ दस पैसे बढ़ाए गए हैं। अब इसके बाद हम जान लेते हैं जो दूसरा बदलाव यहाँ पर किया गया है।
उसके लिए हम पहले नोटिफिकेशन में यहाँ पर जाते हैं। काफ़ी लोगों को ये नोटिफिकेशन आया होगा, काफ़ी लोगों को शायद ये ऑफ़र अभी ना दिया गया हो, क्योंकि काफ़ी एरिया में आप सभी जानते हैं कि rate card को लेकर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है। तो शायद हो सकता है कि कुछ एरिया में ये अभी rate card में ये बदलाव किए गए होंगे। तो जैसे ये आप जैसे आप देख पा रहे हो बंपर ऑफ़र, ये क्या है, earn up to thirteen thousand eight hundred rupees in the next ten days, यानी अगले दस दिनों में आप यहाँ से तेरह हज़ार आठ सौ रुपये की अर्निंग कर सकते हैं। अब वो कैसे कर सकते हैं, वो है एक अप्रैल से लेकर दस अप्रैल तक का टाइम यहाँ पर दिया गया है। और यहाँ पर आप जैसे आप देख पा रहे हो, जो दो तरह से यहाँ पर चेंजेस किए गए हैं। पहला है आप सोमवार से लेकर शनिवार तक, यानी सोमवार से लेकर शनिवार तक तेरह सौ पचास रुपये पर डे आप कमा सकते हैं, जो मिंजी के हिसाब से दिया गया है, यानी मिनिमम गारंटी के हिसाब से यहाँ पर ये बंपर ऑफ़र दिया गया है। तो उसमें सोमवार से लेकर शनिवार तक तेरह सौ पचास रुपये की अर्निंग आप पर डे कर सकते हैं मिंजी के अनुसार। और जो दूसरा यहाँ पर दिया गया है वो सिर्फ संडे के लिए दिया गया है, जो दिया गया है पंद्रह सौ रुपये, आप जैसे देख पा रहे हो पंद्रह सौ रुपये ऑन संडे, यानी आप संडे में पंद्रह सौ रुपये मिंजी के हिसाब से आप यहाँ पर अर्निंग कर सकते हैं। अब ये कैसे होता है, इसमें क्या कंडीशन है, उसके बारे में भी हम rate card में अगले हम जानेंगे। अब यहाँ पर आप जैसे आप देख पा रहे हो, नीचे आप पढ़ पा रहे हो, सिर्फ आपके लिए zomato लेकर आया है एक बेहतरीन ऑफ़र, कमाइए तेरह हज़ार आठ सौ रुपये दस दिनों में, तेरह सौ पचास रुपये वीकेंड्स में पर और पंद्रह सौ रुपये ऑन संडे। और दोस्तों जैसे आप नीचे कंडीशन यहाँ पर आप देख पा रहे हो, मिनिमम लॉगिन टाइम जो है वो दस घंटे का है, यानी आपको दस घंटे मिनिमम लॉगिन रहना है। और जैसे आप आगे आप देख पा रहे हो, साढ़े छः घंटे के लिए जो पीक और होता है, यानी पीक और जो होता है, यानी सुबह ग्यारह बजे से दो बजे तक का और शाम में सात बजे से रात में बारह बजे तक का जो पीक आवर्स होता है, उसमें आपको रोज़ साढ़े छः घंटे के लिए आपको लॉगिन टाइम कंप्लीट करना ही पड़ेगा। इसके बाद डिनाइल अप टू वन, यानी आप कोई भी ऑर्डर डिनाइल कर सकते हैं एक, और ज़ीरो कैंसिलेशन। और जैसे आप ऑफ़र देख पा रहे हो, ऑफ़र सिर्फ फर्स्ट अप्रैल से लेकर दस अप्रैल तक ही दिया गया है। अब इसके बारे में थोड़ा सा हम डिटेल में rate card में जाकर हम थोड़ी सी हम जानकारी ले लेते हैं। जैसे हम अपना rate card ओपन कर लेते हैं, अब यहाँ पर आप देख पा रहे हो आज संडे है। अब संडे में आप जैसे देख पा रहे हो लॉगिन हॉर्स गारंटी। अब जैसे हम इसे ओपन कर लेते हैं तो तीन तरह के स्लॉट दिए गए हैं। एक पहला स्लॉट जैसे आप देख पा रहे हो, यहाँ पर आप साढ़े आठ सौ रुपये आप कमा सकते हो मिंजी के द्वारा, यानी मिनिमम गारंटी। इसके लिए आप जैसे आप नीचे देख पा रहे हो, यहाँ पर आपका लॉगिन टाइम वही है, दस घंटे के लिए लॉगिन आपको रहना है। और आपका जो मैंने आपको बोला पीक और, यानी सुबह ग्यारह बजे से दो बजे तक और शाम सात बजे से बारह बजे तक आपको साढ़े छः घंटे कंप्लीट करने हैं। और ये नीचे की और कुछ कंडीशन है, एक denial, zero cancellation, zero food not deliver. तो ये पहला मिंजी।
इसके बाद दूसरा हम ओपन कर लेते हैं, तो दूसरे इसमें आप जैसे आप देख पा रहे हो, तो दूसरा आप जैसे आप देख पा रहे हो ग्यारह सौ पचहत्तर रुपये आप यहाँ पर कमा सकते हो, जिसमें मिनिमम ऑर्डर आप पर आप यहाँ पर देख पा रहे हो अठारह ऑर्डर आपको मिनिमम करने हैं। इसके बाद जो लॉगिन टाइम है वही दस घंटे का और पीक और आपको साढ़े छः घंटे कंप्लीट करने हैं। और जो तीसरा यहाँ पर आप देख पा रहे हो वो है बाईस ऑर्डर आपको कंप्लीट करने हैं, पंद्रह सौ रुपये तक का आप अर्निंग यहाँ पर ले सकते हैं। मिनिमम लॉगिन टाइम दस घंटे का और लॉगिन पीक और जो रखा गया है वो रखा गया है छः पॉइंट पाँच यानी साढ़े छः घंटे का आपको मिनिमम पीक और यहाँ पर कंप्लीट करना पड़ेगा। तो ये तीन तरह से यहाँ पर जो मिनिमम गारंटी के हिसाब से यहाँ पर दिया गया है वो यहाँ पर आप देख पा रहे हो। तो इस तरह से दो बड़े बदलाव यहाँ पर किए गए हैं। तो ये जो दो बड़े बदलाव किए हैं उसमें से जो ये बंपर ऑफ़र जो दिया गया है वो आने वाले दस तारीख तक, दस अप्रैल तक ही दिया गया है। तो ये दो बदलाव आप मुझे ज़रूर कमेंट में आप मुझे बताना, ये जो दो बड़े बदलाव किए गए हैं क्या सच में इससे एक zomato delivery partner का फ़ायदा होने वाला है, यानी एक zomato delivery partner एक अच्छा अर्निंग यहाँ से क्या ले पाएगा या कुछ और भी बदलाव करने चाहिए। तो आप प्लीज़ कमेंट मुझे आप कर सकते हैं। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए थैंक यू सो मच दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।